दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है। यहाँ आप देखते हैं कि विधानसभा भी है और विधानसभा में 70 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। यहाँ राज्यसभा में 3 सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में 7 सीटें देखने को मिलेंगी। वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं और आप देखते हैं कि उपराज्यपाल बी के सक्सेना है। और आप लोग देखते रहते होंगे कि दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार में हमेशा तनाव बना रहता है और उपराज्यपाल और दिल्ली के मुख्यमंत्री के बीच टकराव की खबरें कई बार आती रहती हैं। परेशानी ये है कि बाकी राज्यों में आप लोग देखते हैं ना कि चुने हुए मुख्यमंत्री के पास जितनी शक्तियां होती हैं ना, वास्तविक शक्तियां मुख्यमंत्री के पास ही होती हैं। लेकिन दिल्ली के मामले में ऐसा नहीं है। दिल्ली में उल्टा आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहां का जो उपराज्यपाल होता है ना, वो मुख्यमंत्री से शक्तिशाली दिखाई देता है और यही कारण बना हुआ है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि उपराज्यपाल को जनता के बीच नहीं जाना पड़ता है, जनता के प्रति वो जवाबदेह जवाबदेही नहीं होता है। अगर वो काम ही नहीं करेगा तो जनता से उसका कोई लेना देना नहीं रहेगा। लेकिन मुख्यमंत्री को हर 5 साल में चुनाव में जाना पड़ता है, वो जनता के प्रति जवाबदेही रखता है। अगर वो काम नहीं करेगा तो आप देखिए जनता के बीच जा कैसे सकता है, वोट कैसे मांगेगा और जनता वोट उसे कैसे देगी। तो ये दिल्ली का मामला आप देखेंगे कई बार अदालत में जा चुका है, तो अभी फिर से चर्चा में बना हुआ है। और चर्चा का कारण ये है कि जो आप लोग देखेंगे यहां प्रशासनिक सेवाओं पर नियंत्रण का मुद्दा दिल्ली सरकार और केंद्र के बीच विवाद का विषय बना हुआ है और जिसकी सुनवाई सर्वोच्च न्यायालय के 5 न्यायाधीशों की संविधान पीठ द्वारा की जा रही है। तो आज दिल्ली की कहानी पूरी एक हम लोग देख लेंगे कि आखिर कहां कहां विवाद कैसा बना हुआ है और अभी तक अदालत में जो जो मामला गया है अदालत क्या कहती है इस पर, और संविधान पीठ क्या होती है ये आप लोगों के दिमाग में आता होगा। तो संविधान पीठ सर्वोच्च न्यायालय की एक पीठ होती है जिसमें 5 या उससे अधिक न्यायाधीश आपको देखने को मिलते हैं। और एक सवाल और आप लोगों का रहता है कि ये विषम संख्या क्यों रखी जाती है, 5, 7, 9, 11, 13। देख लीजिए, एक बात और आपको बता दूं कि ये विषम संख्या इसलिए रखी जाती है कि 5 की जगह 6 क्यों नहीं रखा गया है या 7 की जगह 8 क्यों नहीं रखा गया है, क्योंकि आप देखिए कि 5 सदस्य रखे गए हैं, इसमें शामिल किए गए हैं, तो आप देखेंगे 3 इसके पक्ष में रहेंगे, कोई फैसला आएगा तो उसके पक्ष में 3 लोग रहेंगे, विपक्ष में 2 लोग रहेंगे, या हो सकता है कि उसके पक्ष में 3 लोग हों, विपक्ष में 2 लोग हों, उल्टा भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन उसका कोई निर्णय तो निकलेगा। और मान लीजिए कि अगर इसी की जगह 6 रखते थे, 3 उसके पक्ष में होते, 3 उसके विपक्ष में होते, कोई उसका निर्णय ही नहीं निकलता। तो इसलिए कोई रिजल्ट उसका निकले, कोई निष्कर्ष निकले, इसके लिए आप देखते हैं कि विषम संख्या इसकी रखी जाती है। और सर्वोच्च न्यायालय आप सभी जानते हैं कि हमारा सर्वो यानी कि सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है और सुप्रीम कोर्ट आपको मालूम होना चाहिए कि हमारा संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और आप देखेंगे कि इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। तो यह भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे कि दिल्ली ये वर्ष 2017 का निर्णय है, इसे भी आप लोग देख लीजिए कि दिल्ली उच्च न्यायालय ने वर्ष 2017 के अपने फैसले में कहा था कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीटी के प्रशासनिक उद्देश्य के लिए उपराज्यपाल की हमेशा मंत्रिपरिषद की सलाह और सिफारिशों पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। और वर्ष 2017 में अपील के जवाब में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के अनुच्छेद तीन सौ, दो सौ उनतालीस ए ए की व्याख्या पर निर्णय लेने के लिए मामले को आगे संदर्भित भी किया था। संविधान की अनुसूची एक के तहत दिल्ली का दर्जा एक केंद्र शासित प्रदेश का है और किंतु अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस, दो सौ उनतालीस, तीन सौ उनतालीस नहीं, टू थ्री नाइन, दो सौ उनतालीस ए ए के तहत इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का नाम भी दिया गया है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। और भारत के संविधान के उनहत्तरवें संशोधन द्वारा अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए को सम्मिलित किया गया, जिसमें केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को एलजी द्वारा प्रशासित केंद्र शासित प्रदेश घोषित किए किया, जो कि निर्वाचित विधानसभा की सहायता और सलाह पर काम करता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और वर्ष 2018 के अगर आप लोग निर्णय को देखें तो ये क्या कहता है, पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने सर्वसम्मति से माना था कि दिल्ली के उपराज्यपाल को निर्वाचित सरकार की सहायता और सलाह लेनी चाहिए और दोनों को एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने की आवश्यकता है। यहाँ सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि आप देखिए कि ये संविधान पीठ भी जानती है कि मुख्यमंत्री कोई ताली बजाने के लिए नहीं बना है, इसका भी कुछ काम तो होना चाहिए, ठीक है। तो इस सलाह की बात की गई है, यहाँ सलाह, ठीक है। और वर्ष 2019 के अगर आप लोग निर्णय को देखें तो ये क्या कहता है, ये कहता है कि सर्वोच्च न्यायालय की दो न्यायाधीशों की पीठ ने, आप देखेंगे पीठ ने सेवाओं के संदर्भ में दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार की शक्तियों के सवाल पर एक असमान मत दिया था और माम तथा मामले को आगे की सुनवाई के लिए तीन न्यायाधीशों की पीठ को भेज दिया था। और जबकि एकल न्यायाधीश ने से ने निर्णय दिया था कि दिल्ली सरकार के पास प्रशासनिक सेवाओं पर कोई शक्ति नहीं है। ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। एकल न्यायाधीश ने निर्णय दिया था कि दिल्ली सरकार के पास प्रशासनिक सेवाओं पर कोई शक्ति नहीं है दिल्ली की सरकार के पास। हालाँकि आप देखेंगे कि एक न्याय, एक अन्य न्यायाधीश ने कहा था कि नौकरशाही के शीर्ष अधिकारियों, संयुक्त निदेशक और उससे उच्च की नियुक्ति या स्थानांतरण केवल केंद्र सरकार द्वारा की जा सकती है, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश है। तो आप देखते हैं अधिकतर मामले ऐसा रहता है कि केंद्र के अंडर में, आप देखिए पुलिस व्यवस्था है यहाँ से, उसी के अंडर में आती है। और अन्य नौकरशाहों से संबंधित मामले, मामलों के लिए मतभेद की स्थिति में उपराज्यपाल का विचार मान्य होगा। फिर आप देखेंगे कि 2022 का मामला, केंद्र ने सत्ताईस अप्रैल 2022 को एक बड़ी पीठ को संदर्भित करने की मांग कर, मांग यह तर्क देते हुए की कि उसे राष्ट्रीय राजधानी और राष्ट्र का चेहरा होने के कारण दिल्ली में अधिकारियों के स्थानांतरण और नियुक्ति करने की शक्ति की आवश्यकता होती है। और न्यायालय ने सहमति व्यक्त की कि सेवाओं सेवाओं शब्द के संबंध में केंद्र और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधायी और कार्यकारी शक्तियों के दायरे से संबंधित सीमित प्रश्न को संविधान के अनुच्छेद 145.3 के संदर्भ में संविधान पीठ द्वारा एक आधिकारिक निर्णय की आवश्यकता होगी। और बाकी अगर देशों में आप लोग जाएँगे ना तो उनकी जहाँ राजधानी देखने को मिलती है ना, वहाँ नगर निगम आप लोगों को देखने को मिलता है एक तरह से। वहाँ इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है कि आप देखेंगे कि मुख्यमंत्री कोई और किसी पार्टी का है और आप देखते हैं कि केंद्र में सत्ता किसी और पार्टी की है, तो आप देखें टकराव देखने को स्वाभाविक सी बात रहती है। मुद्दे में मुद्दे में वाद प्रतिवाद, तो अगर हम लोग वाद की बात करें तो केंद्र लगातार कहता रहा है कि चूँकि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी और देश का चेहरा है, इसलिए प्रशासनिक सेवाओं पर इसका नियंत्रण होना चाहिए। किसका? केंद्र का, और जिसमें नियुक्तियों और स्थानांतरण भी शामिल है। प्रतिवाद, दिल्ली सरकार ने तर्क दिया कि संघवाद के हित में निर्वाचित प्रतिनिधियों के पास स्थानांतरण और नियुक्ति की शक्ति होनी चाहिए। और दिल्ली सरकार ने यह भी दलील दी है कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अधिनियम 2021 में हालिया संशोधन संविधान के मूल ढांचे के सिद्धांत का उल्लंघन करता है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और कई लोग आप देखिए इसके पक्ष में भी है, ये भी कहते रहते हैं कि यहाँ जो विधानसभा है ना उसे खत्म कर देना चाहिए, यहाँ का केवल एमसीडी होने चाहिए, नगर निगम होना चाहिए, ठीक है। तो उनका भी अपना तर्क है। नई दिल्ली का शासन मॉडल, तो संविधान की अनुच्छेद अनुसूची एक के तहत दिल्ली का दर्जा एक केंद्र शासित प्रदेश का है, किंतु अनुच्छेद तीन दो सौ उनतालीस ए ए के तहत इसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र नाम दिया गया है। और भारत के संविधान में उनहत्तरवें संशोधन द्वारा अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए को सम्मिलित किया गया और जिसने केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को एलजी द्वारा प्रशासनिक केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया, जो कि निर्वाचित विधानसभा की सहायता और सलाह पर काम करता है। हालाँकि सहायता और सलाह खंड केवल उन मामलों से संबंधित है जिन पर निर्वाचित विधानसभा को सार्वजनिक व्यवस्था, पुलिस, भूमि के अपवाद के साथ राज्य और समवर्ती सूची के तहत शक्तियाँ प्राप्त हैं। और समवर्ती सूची आप लोग पढ़े होंगे, संघ सूची पढ़े होंगे, राज्य सूची पढ़े होंगे, सातवीं अनुसूची की बात कर रहा हूँ। लेकिन आप देखिए पुलिस का मामला, सार्वजनिक व्यवस्था का मामला और भूमि का मामला एक केंद्र में आता है, केंद्र शासित प्रदेशों में, ठीक है।
इस पर अगर कोई कानून लाना है तो आप देखते हैं कि कौन केंद्र सरकार ही लाती है। और एक बात और आप लोगों को मालूम होगा शायद कि दिल्ली की जो पुलिस है, आप देखते हैं कि दिल्ली सरकार के अंडर में नहीं आती है, ये केंद्र के अंडर में आती है। इसीलिए अरविंद केजरीवाल कहते भी रहते हैं कि हमें क्या चाहिए, दिल्ली चाहिए, हमें दिल्ली की पुलिस चाहिए। इसके अलावा अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए यह भी कहता है कि एलजी को या तो मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह पर कार्य करना होगा अथवा वह राष्ट्रपति द्वारा लिए गए निर्णय को लागू करने के लिए बाध्य है। साथ ही अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए में यह व्यवस्था है कि उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार के बीच किसी मुद्दे पर मतभेद होने पर एलजी मामले को राष्ट्रपति के पास भेज सकता है। और एक बात आपको बता दूँ कि देखिए, राष्ट्रपति की बात कर लीजिए तो आप सभी जानते हैं कि चुनाव होता है उसका, और आप देखते हैं कि जो आपकी विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं वही उसका चुनाव करते हैं राष्ट्रपति का। और आप देखिए जिसके पास बहुमत होगा उसी का राष्ट्रपति रहता है। कहने के लिए राष्ट्रपति है, लेकिन आपको क्या लगता है कि वर्तमान राष्ट्रपति अगर बीजेपी जो काम करे उसे करने के लिए एक तरह से आप देखिए अगर वो कह दिया ये काम आपको करना है तो राष्ट्रपति को करना होगा, क्योंकि उन्हीं के रहमो करम पर वो राष्ट्रपति बने हैं। इसी तरह से उपराज्यपालों की बात कर लीजिए, राज्यपालों की बात कर लीजिए, देखिए भले उन्हें आप देखेंगे कि राष्ट्रपति नियुक्ति करता है, राष्ट्रपति नियुक्त करता है, लेकिन आप देखेंगे केंद्र सरकार सत्ता की जो सरकार रहती है वर्तमान, उसके ही कहने पर आप देखते हैं कि उन्हें उस व्यक्ति को वो राज्यपाल उपराज्यपाल बना देता है। कई राज्यों में अभी भी वर्तमान में, और कांग्रेस की सरकार रही तो उसके समय में भी, अभी आप देखिए कर्नाटक, आप देखिए, आप लोग देखेंगे कि वहां के जो राज्यपाल साहब हैं वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। अब आप सोचिए कि वो भारतीय जनता पार्टी के नेता राज्यपाल बन गए, अगर राज्य में किसी और पार्टी की सत्ता बने तो आप देखेंगे कि वहां के मुख्यमंत्री और राज्यपाल की भी टकराहट आपको देखने को मिलेगी। और एक बात और आपको बता दूं, ये उदाहरण आप लोगों को देखे होंगे कि पंजाब में आप लोग चले जाइए, बिहार में चले जाइए आप लोग, जहां बीजेपी की सरकार नहीं है वहां आप देखिए, चाहे पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बीच कितनी सबके सामने उजागर रहा है विवाद उनका। और इस तरह से इस प्रकार एलजी और निर्वाचित सरकार के बीच यह द्वैत द्वैध नियंत्रण सत्ता संघर्ष की ओर उन्मुख हो जाता है। आगे की राय की बात होती तो संविधान की संघीय प्रकृति इसकी मूल विशेषता है और इसे बदला नहीं जा सकता है। इस प्रकार सत्ता में रहने वाले हितधारक हमारे संविधान की संघीय विशेषता की रक्षा करना चाहते हैं। भारत जैसे विविध और बड़े देश संघवाद के स्तंभों यानी राज्य की स्वायत्तता, राष्ट्रीय एकीकरण, केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण, राष्ट्रीयकरण, क्षेत्रीयकरण के बीच एक उचित संतुलन की आवश्यकता है। और अत्यधिक राजनीतिक केंद्रीकरण या अराजक राजनीतिक विकेंद्रीकरण दोनों ही भारत संघवाद को कमजोर कर सकते हैं। और इस विकट का विकट समस्या का संतोषजनक और स्थायी समाधान विधान पुस्तक में नहीं बल्कि सत्ता में बैठे लोगों की अंतरात्मा में खोजना होगा। और लोकतंत्र के स्तंभ के रूप में सामूहिक उत्तरदायित्व, सहायता और सलाह के साथ एक संतुलन खोजना और एवं यह तय करना महत्वपूर्ण है कि दिल्ली में सेवाओं पर केंद्र या दिल्ली सरकार का नियंत्रण होना चाहिए या नहीं। आप लोग इस मामले पर क्या सोचते हैं, ये अपनी राय आप लोग जरूर बताइएगा। इसके पक्ष में वो एक सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, तो आप लोग देखेंगे कि इस मामले के भी दो ही पहलू हैं। कई लोग आप देखते हैं कि मुख्यमंत्री को शक्तियां देने के पक्ष में होते हैं, कई लोग इनके विपक्ष में होते हैं, और यही मामला बना हुआ है। अब सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, अदालत क्या कहती है, उसका निर्णय देखने लायक होगा, क्योंकि उसके, उसका जो भी निर्णय आएगा आप सभी जानते हैं कि उसे मानना होगा, चाहे वो केंद्र सरकार हो या आप देखें कि राज्य सरकार हो, केंद्र शासित प्रदेश हो। और इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि वो आधा राज्य कहते हैं इसे, और जब उनकी पंजाब में सरकार बनी तो आपने देखा होगा कि डेढ़ राज्य में सरकार बन गई है, ये लोग कहते हैं। चलिए, तो एक मुझे लगता है कि ओवरव्यू मिल गया होगा, और क्वेश्चंस अगर यहाँ से पूछा जाएगा तो आप लोग आसानी से उसका जवाब दे सकेंगे।